मैं Islamuddin खान और आप देख रहे हैं Prahar Times. thane police ने डकैती कर सोना और 60 लाख की लूट करने वाले धर्मेश वैष्णव 38 वर्षीय को गिरफ्तार किया है। धर्मेश वैष्णव जो मूल रूप से मध्य प्रदेश के राजगढ़ का रहने वाला है, मगर नवी मुंबई के एरोली में रहता है। धर्मेश वैष्णव ने अपने साथियों के साथ मिलकर कालेर के रहने वाले बिल्डर जगदीश पाटिल के घर में घुसकर पिस्टल की नोक पर सोना और 60 लाख रुपए कैश लेकर फरार हो गया था। गुप्त जानकारी पर ठाणे प्रॉपर्टी सेल के वरिष्ठ प्रदीप भानुशाली और सेंट्रल इन्वेस्टिगेशन के अनिल हुलराव ने धर्मेश वैष्णव को गिरफ्तार किया है। इस पूरे मामले में प्रेस कॉन्फ्रेंस में thane police commissioner विवेक फंसालकर ने क्या जानकारी दी।
30 जनवरी को सवेरे 6 बजे के आसपास नारपोली पुलिस स्टेशन के अंतर्गत कालेर गांव में श्री जगदीश पाटिल करके एक व्यक्ति है, उनके घर में 4 लोग सवेरे सवेरे आए और उन्होंने घटना को अंजाम दिया। एक पिस्टल का उपयोग करके श्री जगदीश पाटिल की जो पत्नी है उनके सर के बल वो पिस्टल लगाया था। उनको जान से मारने की धमकी दी गई थी। कुल मिला के लगभग 425 तोला सोना, जिसका मूल्य 1 करोड़ 26 लाख के आसपास होता है, उतना ये लोग ले गए थे। उसके बाद जब पुलिस स्टेशन को खबर मिली तो पुलिस स्टेशन का स्टाफ, साथ ही डेप्यूटी कमिश्नर जोन 2 और उनके और भी अधिकारी घटनास्थल पहुंच गए थे और जो भी क्लू पुलिस को मिलता गया वो शेयर करते गए। टेक्निकल सपोर्ट भी लिया गया इसमें। श्री भानुशाली और उनके जो कांस्टेबल्स, हेड कांस्टेबल्स हैं, उन्होंने काफ़ी टेक्निकल एनालिसिस किया, स्टडी किया। उसके बाद श्री होनराव और उनकी टीम जो है वो फील्ड में थी, उनको इनपुट्स दिए गए और ये धर्मेश वैष्णव करके जो अक्यूज्ड है वो जहाँ पे था वहाँ तक पहुँचने में हमारी क्राइम ब्रांच की टीम कामयाब हुई। उसके पास से ये 426 ग्राम गोल्ड, 426 तोला का जो गोल्ड है वो बरामद हुआ है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।